यूटूब चैनल प्रिक्साइप पार्टी में आप सभी का हार्दिक श्वागत है गुड इवनिंग टू ओल उफ्यू मैरी तू चलिए हम जो तैयारी अब कर रहे हैं क्या तैयारी कर रहे हैं यूजी सी नैट की लाइब्रेरी साइंस के अब क्लास कर रहे हैं कोशन आपको क चाहिए और यह पर कि आपको मिल जाएगा साइट पर जिसमें आपको 2011 से लेकर अब तक जितने भी आपके पर हो चूकर है तो इसका आपको बेनिफिट होने वाला है ओल पेपर का क्या आपको बार बार जो आपका है आगे पीच्छे आपको पेज्ट अपना नहीं करना तो उसमें आपको और साथ के साथ क्या आपको option भी आपको देखने को मिलेगा तो यह आपको जो मिल रहे है old paper आपको सो रुपे की कीमत पर आपको मिल रहे है लिंक जो है आपको वीडियो के description में मिल जाएगा अगर आपको purchase करने है तो आप purchase कर लिजे क्योंकि old paper का benefit आपको देखने को exam में अविश्या आपको मिलता है old paper से चलिए अब हम अपनी class की और बढ़ेगे और अगर आपको purchase नहीं करना है तो Sunday Sunday में क्या होता है Sunday में आपको old paper की class मिलती है जहां पर आपको Sunday to Sunday यह सिर्फ जो class आपकी old paper वाली है यह Sunday में आपको मिलेगी वैसे जो आपके डेली है वो आपको डेली Monday to Saturday Monday to Saturday जो आपकी class चल देए वो आपके syllabus वाइज आपको क्या है आपको question करवाए जा रहे है तो Monday to Saturday आपको जो question करवाए जाते वो syllabus वाइज होते और old paper आपको Sunday to Sunday आपको मिलेगा जो भी बच्छे चैनल पढ़ना है वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा चलिए अब हम अपने question के और बढ़ेगे question first आपका library is a source of finance for which kind of libraries परकार के डैस यह आपसे पूछा गया प्रकार के पुस्तकालियों के लिए पुस्तकालिय का जो कर होता है वो एक वित का क्या होता है श्रोत आपका होता है चलिए जो finance का आपका source आपका होता है तो इसमें जो question में पूचा गया आपसे question में क्या पूचा गया finance का जो स्रोनें वह होता है ऐसे फाइनाइन इस होता है है किस्पार्य क्रमार सब्रद करें चैनिक भी पुष्प बिजनिस लाइब्रेरी वियापार पुस्त काले तो पुस्त काले जो आपका है पुस्त काले क्या होता है जो लाइबेरी आपके होते हैं वहाँ पर क्या किसी भी तरह का आपका भेदबाव नहीं किया जाता है क्या नहीं होता बेदबाव नहीं होता बेदबाव कैसे नहीं जातो आपना तो आपका जाती का नही प्रशौ्ट्रालिये अपके आपके होता है उसका यानि किसी भी तरह से आपके साथ आपके साथ नहीं 2015 यानि और आपके Все जरूंस सब्सक्राइब आपके और शोपा शान इसम guess बेद लिए हमारArt थी सर्थ में है युनेशको ने कभ गोशना की थी जो युनेशको आपका है इसने गोशना पत्र जो आपका 1972 में पब्लिक लाइब्रेरी के बारे में क्या कहा था किसके बारे में पब्लिक लाइब्रेरी के बारे में तो एके करके यह हम जानेंगे आप चलिए एके करके इसमें आप डिटेल से अब हम जानने वाले हैं इसमें सबसे पहले उसने क्या गया था जो इस्थापना का जो कानून के आधार पर हो इस्थापना किसके कानून के आधार पर होनी चाहिए कानू के आधार पर फिर क्या है जो आपका वित विवस्था होती है वित जो फाइनेंस आपके अरिंजमेंट होगी विवस्था आपकी होती है वो सरकार के ऊपर आधारित हो सरकार के क्या गोर्मेंट के ऊपर यह क्या होनी चाहिए आधारित आपकी होनी चाहिए सबसे पहले आपका क्या था जो वीत वेश्टा है वो किसके सरकार के ऊपर क्या होनी चाहिए बेजड आपकी होनी चाहिए तो किसी से सेवा के लिए सुल्क ना लिया जाए जो सर्विस आप देते हो सर्विस दी जाती है उसके लिए कोई भी सुल्क यानि फिरी आपकी क्या हो सुलक कोई भी आपका नहीं लिया जाये तो फिरी सर्विस होनी चाहिए तो इसमें क्या था जो आपके 2009 में 2009 के हम बात करें तो इसमें क्या था भारत के कुल भारत के 19 जो आपके स्टेट थे 19 स्टेट में क्या गया पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट आपका लाये गया पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट कितने राज्ये में आया आपका 19 राज्ये में सकते स 1900 सब्कूइब य॑ बढिया अब जहां पर टेक्स भाए जाegeंगे तो पाँच राज्य आपके कौन-कौन था पहले स्टेट था मदरास पब्लीक लाइब्रेरी एक्ट मदरास पब्लीक लाइब्रेरी एक्ट मदरास पब्लीक लाइब्रेरी एक्ट मदरास पब्लीक लाइब्रेरी एक्ट दूसरा था आपका आंध्र परदेश पब्लीक लाइब्रेरी एक्ट तीसरा आपका था पब्लिक लाइबरेरी एक्ट चोटा जो आपका स्टेट तो आपका पंच होगे अपका किरल न्हें पर पर वाइबरेरी लुटा जो कि चलिए आप नेक्स्ट कोशिण कोर बड़ता है कोशन फ़स्ट को अपने देखिक लिए व्पशन इक्या आपका राइट आस्वर स giàust world of learning is being published since world of learning प्रकाशित की जा रही है जो world of learning है वो published की जा रही है प्रकाशित की जा रही है तो कैसे प्रकाशित आपकी यह की जा रही है option है अब आपका 1951 AD 1951 इस्वी से option B 1936 AD 1936 इस्वी से option C 1964 AD 1964 इस्वी से उस्वी से तो कब सही है आपकी प्रकाशित आपकी की जा रही है तो यूरोफ वाल्ड ओफ लर्निंग जो है वीश्यों बर्खित पॉल्ड आकजै यहां की इंस्वी पभर की जा रही है नाइटिंस्वोटी सैवन एड इस्वी से निर्ड यानि वार्सी की यह आपका प्रकाशन है जो 1947 से आपका क्या गेता तो यानि विक्षेर्णिक संस्तानकी जानकारी जो है उसका आपका शोथ से एक आपका बना हुआ है थ भी जिवारिय पुलिक लाइबी पुस्त कर लें पुस्त कर लेंड है पुषयल लाइबरेरी इसे ने ने रिखर बीप करेंद हो फिला मिनटरिमेंट भी लाइब हुशन धर है यलै drawer को है साफ माराजी स्याजी राव् गायकवर्ण स्टास तो कि निमीद्ट आहले told तो इसमें आपका अप्याओं व्यश्यात इसमाल law वैट की तो है तो इसका right answer आपका option है इस सारव जनिक पूस्त काले किताबों के वर्गी करन के लिए वर्गी करन योजना का परियोग करते है ऐस ऑप्षनroid क्लासिफिकेशन आपका होता है क्या बैच्छो कोशन 4 में पूछा गया है जो कुशन 4 है अधिकां सारजनिक पुस्तिकाल जो hargik уст किता लेटेस वरगीकरन योजिना कापका प्रियोग किया गया है तो कौन से यह आपका ddc जो कि आपका डेवी डेशिमल क्लासिफिकेशन होता है कौन से ग्लासिफिकेशन डेवी डेशिमल क्लासिफिकेशन आपका होता है तो डेवी डेशिमल क्लासिफिकेशन होगा डेवी डेशिमल क्लासिफिकेशन ही आपका होता है तो डेवी डेशिमल क जो बोल्चाल है आपकी बोल्चाल की जो लेंग्वेज है वो कौन सी है लेंग्वेज है इसकी डेवी दसलव पर्नाली इसे कहते हैं क्या कहते हैं देवी लग पर्नाली कहते हैं तो 1876 में 1886 में आपका मैलविल डेवी तो मैलविल डेवी के दोारा क्या किया था मैल बने वियु एसे में पहली बार फ़स्ट टाइम यानी पहली बार पर्थमबार फ़स्ट टाइम ने घृब्ली स्दाथ की गई थी किसवामित पुस्तकाल रगिकल पर्णा गाँ तो इसमें क्या था तो इस आपकी पर आपके संस्क्रण आपके होते हैं चांप ऊंलाइन संस्क्रण वंब डेवी नाम से परचलित खी चारणंछ Korea ओनलाइन संस्क्रन किसके नाम से ओनलाइन जो आपका संस्क्रन है यह आपका है वैब डेवी के नाम से किसके नाम से वैब डेवी के नाम से तो ओनलाइन जो संस्क्रन है वो वैब डेवी के नाम से प्रचलित आपका है तो कोशन जो आपका है कोशन फोर्ट कोशन फोर्ट का इसनि censorship ऐब आपका क्लासिफिकेशनस बीडेवर सिम्धिम दी सारव बम झारीटर क्लासिफिकेशन कोशन फॉर्स प्रॉर पर आपका डेवी डैशिमल क्लासिफिकेशन चलिए निस्ट सब्सक्ष्ट क्न कर बढ़ते हैं और नेक्स्ट कर दो आपका खिएक्ष्टन नबर फाइए नेक्स्ट सब्सक्षन लिए पुस्थकाल्य कानून पुस्तकाल ले। ऊपशन टी उप्यूक था त सभी तो बूस तो जो आपका कानउन और किसकानूदी सम्बंधित है विकाषशा की थे उनाइस्कों ने क्या गोशना की थी पब्लिक लाइब्रेर्यी पब्लिक लाइब्रेंटि के जो अपका राश्च्टेता लैंगवेज एजूकेशन किसी भी आधार पर क्या होना चाहिए जो इसमें था आपका अधार पर इसमें कोई भी बेदबाव नहीं किया जा सकता धरम हो गया आपका जो रिलीजिन आपका होता है धरम यानि religion होता है society हो गई एज हो गया है लिंग हो गया एजुकेशन आपके होते तो यह सभी के लिए आपका खुला होता है इसमें किसी भी तरह का आपकी रुकावटर नहीं होती सभी को इसमें आपका सभी के लिए आपकी open होती है कुली हुई होती है एक ऑप्शोन इसका राइट आंसर के आपका औप्शन 2 सारजनिक पुस्तकाल यह the public libraries इसका राइट अंसर ओगा चलिए next question यह ब आपका question लाइट नंबर 6 next question आपका देंग एक action नंबर 6 question 6 में किसी सार्वजनिक लाइब्रेरी के लिए निमलिखित की सूचना आवेशकता पूरी करना जरूरी होता है क्या होता है पूरी करना जरूरी होता है उप्षन इस्थान्य समूदाय उप्षन भी व्यापार निगमो उप्षन सी विश्विद्यालियो सिख सको उप्षन डी सरकार संगठनों तो राइट आंसर क्या होगा इसका जो आप का है सावजनィक जो लाइब्रेरी के लिए निमली कित कि जो सूचना है वो आवशक ताइप पूरी करना क्या होता है जरूरी होता है तो सार्डनिक जो कुष्ट काल्या दूर्ण सवाधी सब्सक्राइब सुपन्दितथ राष्ट काल्य मंपस्तकाल्य को सब करता है हिए के बाद आपका आता है राज्ये आफ़ागे पुस्त काले समख बागया पुस्त कालंस एफिर आपका तीसरा है जीला केंद्री आत्लै पुस्त काला अब को देखते हैं सबहाई जाए चाहिए्स आरफजानिक लाइबरोय्यर्यरि के आपके प्रकार चैपर खंडियां पुस्तर कर लिएक भादार से कर्वाक्त कर्के लिसका वंक्यार हून्य पूस्त करया यह तो यह सभी आपके लाइबरेरि जो आपके हैं जो सारजनिक नपेन पूस्त कर लेक्ष प्रकार यह गही तो इसके घाल प्लीक लाइबरेरिय जह घरए आपको रैट टांसर किया होगा क्वेशन सिंथ का राइट आंसर आपका है स्थान्य शमूदाी स्थान्य समुदाइए औप्षिन समुदाई है आपका व्यापार निवर्ण परेंगें सट्रुड़ा Jake सिक्ष्थ संगंटनों क्या है आपका रा caffeine होगा चलिए नेक्स्ट कोशछन गो वाठ़ेगे सब आपको कोशन नम्बर सेवन नेस्ट कोशन आपका ब्योरों दौरा दिशा Bom Sociable में कित्में से कौन 薔राहा है कौन सा विभा है झाल और बचछों और पिछडे वर्गों को सेवाए है किए य में सिए जग है का भी औराउप्शन सी मोडल सारवजनिक पुस्तिकाल्य अदिन्यम ऑप्शन डी सारवजनिक पुस्तिकाल्य है गोफषन पत्र तो जो कोईशनं है साथवा साजलिक मैं कि έχ what यह क्या है एक आपका लाइब्रेरी दोता है जिसमें आम जनता के द्वारा क्या होता है यह आपका जैसे कि आपका कर टैक्स इसमें होता है तो जो सार्जनिक पुस्ट काले होता है यह सभी के लिए आपका ओपन होता है इसका राइट आंसर क्या होगा कोशिन 7 का राइट आंसर आपका किसी पुस्ट काले के लिए आप एक सित जगे है उसका ब्योरा तो question seven option भी right answer important यह question आपका important है question number seven चलिए next question के और next अब आपका question है question number eight next question आपका दिया गया question number eight question eight is question eight कौन साब पुस्तकाले सॉयुक्त राश्ट संग के एक नयाशी पुस्तकाले के रूप में काम करता है option दिल्ली पप्लिक लाइब्रेरी option b कौन मारा पप्लिक लाइब्रेरी option c केरल राज्ये central लाइब्रेरी option d करनाटक लाइब्रेरी तो right answer क्या होगा जो आपका question है इसमें पूछा गया जो पुस्तकाल में संयुत राष्ट संग क्या एक नगले के रूप में काड़ी आपका करता है काम करता है तो जो दिली पबलिक लाइब्रेरी देली पबलीक लाइब्रेरी इसकी स्थापना कब की गई है उद्गाटन है वो किसने क्या था तो लाइब्रेरी का जो उद्गाटन है वो सबसे पहले तो भारत के जो पहले क्या थे जो भारत है उसके पहले परधानमंत्री ने किसने पहले जो आपके परधानमंत्री है पीम आपके प्राइम मिनिस्टर जो कोन थे पंडित जवार लाल नहरू थे कौन थे बच्चो यह थे आपके पंडित जवार लाल नहरू जवार लाल नहरू थे कौन थे पंडित जवार लाल नहरू थे इन्हें उन्हें क्या था 27 अक्टूबर 27 अक्टूबर 1951 को किया था 27 अक्टूबर 1951 को किया था 27 अक्टूबर 1951 को इसका जो हैड़गौर आपका पुरानी दिल्ली जू की डेलवे स्टेशन के सामने आपका सिच्यूएटिट है तो हेड़कॉर्टर के अगर हम बात करें मुख्याले के अगर हम बात करें हैड़कॉर्टर जो आपका होता है वो कहां पर है जो आपकी ओल्ड देली है यानि पुरानी दिली पुरानी दिली में क्या है यह आपका हैड़कॉर्टर इसका है दिली पब्लिक लाइब्रेरी की च है जो आपके पहले पीम थे पंडी जवालान लेहरू 1950 में इसकी स्थापना की गई थी तो यह क्या इसका राइट आंसर आपका है कोशन 8 का ओप्शन है राइट आंसर आपका है चलिए नेक्स्ट कोशन के और बढ़ेगे नेक्स्ट अब आपका कोशन है कोशन नाइन नेक्स्ट कोशन आपका है कोशन नमबर 9 किस प्रकार के पुस्ट कालियों में बकाया प्रबाराय का अतिरिक्त शोत होता है ओप्शन ने अकादमिक ओप्शन भी विसेव्जूश्व सवरजन इक ओप्शन डी यह सभी तो राइट आंसर क्या होगा इसका दूनिया में शबसे बड़ी आपकी कैली कॉंसे युनिवरस्टी बचोड़ों कैलीफोर्निया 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 जो यूनिवर्शिटी है वो दुनिया में सबसे बड़ी क्या है आपकी अकैडमिक लाइब्रेरीज आपकी है कैलीफोर्निया जो आपकी यूनिवर्शिटी कैलीफोर्निया यूनिवर्शिटी एक सबसे बड़ी क्या आपकी साखने को पुस्त काले पर नाली क्या आपकी संचालित यहां पर करता है कुशन नाइन का ओप्शन ए कुशन नाइन का ओप्शन ए अकैडमिक या अकाडमिक जो है आपका राइट आंसर है चलिए नेक्स्ट को नेक्स्ट अब आपका कुशन है कुशन नमबर टैन कुशन टैन है पुस्त काले जो समाज के सभी सदश्यों की उम्र और लिंग में बेद किये बिना सेवा करता है और पुस्टिकाले यह आपके वो समाज के का सभी आपके ओल मेंबर उनकी फिर नहीं यौश है उसमें इसक्सा होगा अप्षण पुस्तिकाल सबी और या इस सभी के लिए आपकी अप्रीना नहीं किया जाता ना जैंडर और ना ही आपका रिलीजेन का, ना ही आपका नैशनलिटी का, ना कास्ट का, ना कलर का, क्वेशन टैन का उप्शन भी सावजनिक पुस्तिकाले पब्लिक लाइब्रेरी जो है आपका राइट आंसर इसका होगा, क्वेशन टैन का उप्शन भी क्या, आपका पब्लिक लाइब्रेरी सावजनिक पुस्तिकाले इसका राइट आंसर है, चलिए जो भी बचे चैनल पर नहीं है, सबसे पहले वो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे, वीडियो को लाइक कीजेगा, कमेंट कीजेगा और वीडियो को जादे से जादा आप शेयर कीजिए, थैंक्यू, भंटे टादीए, थैंक्यू, य रहाँ वो चैंटार कीजेच खर वंगन भाइको अटा राइको दूंटन सर्माधा लिए,